प्रदेश की भाज़पा सरकार ने जिस तरीके से मौतों के आंक्रे चुपाएं उसको लेकर प्रदेश के मुख्य मंत्री शुराज सिंग चोहान स्वास्त मंत्री किसी जमाने में कांग्रेस के पड़े निता प्रभूराम चौधरी सही उन तमाम जिम्मेदार लोहों पर एफाईयार हो उन पर कारवाई हो इसको लेकर लगाता और दोशियों के खिलाब कड़ी कारवाई करें। इसी के चलते आज रीवा के कोविंदगर में शयर कांग्रेस अड्यक्ष गुनमीर सिंग मंगू ने एक घ्यापन सोफा और कारवाही की मांगी। आईए आपको पताता हूं घ्यापन में क्या कुछ था और घ्यापन सौप जबकि उन्हें ने साब तोर पर कहा कि मत्रप्रदेश में एक लाख से भी अधिक मौते करोना में हुई हैं जिसके आकड़े छुपाए जा रहा है कोरोना वेरियंट की जब बात करते हैं को बोला उसके मुकात वे आज तक और सुप्रीम कोट में केम सरकार ने खुद कहा है कि यह कोरोना वेरियंट है यह सच है हम लोग खुद बोलते हैं कि हमारे उपर आफ आई यार दज करती हैं हमें जेल बेदिये एक लाख से अधिक मौ कि अदर नवेरियंग कोरोना है लिए और पहले हम लोग चाइना कोरोना का नाम सुनते थो आज या इन्डियन कोरोना इंडियन है क्यों हर एक अधर के अंदर कोई भी घर आब देए रिवा त्हर का हो या गोविन गलका हो हर एक घर में कहीं परसान तो परसान है आज करह न कि अंदर धर्ना प्रदर्शन हुआ है वोविंगल मेजर पंचाइद के अंदर पियाई साथ से कहा गया है बलाक अजजज जी पंगज पांड़े जी के निसुर्थ में कि की सिवराज सिंग्टी और सबस्क्राइब की ति अंगे क्या अंदोलन की रूप रेखा होगी आंक्यों लगातार जारी रहेगा या तो कमलनाजी पर मुकर्दमा वापस ले चुश करतिक और अपने परिवार का बहुत भाब ख्यार रखे अगर आपने चैनल को और पेला आइकम दबाएं और देखते रहिए न्यूज नेटवर्क टुड़ेज़